नमस्कार, मैं हूँ मयूरी श्रीवास्तव। स्वागत है आपका प्राइम टीवी के खास कार्यक्रम में। मानव जीवन में ज्योतिष की महत्वपूर्ण भूमिका है। समय समय पर ज्योतिष के द्वारा मानव जीवन की तमाम समस्याओं का निराकरण किया जाता है। तमाम तरह के ज्योतिष जैसे हस्तरेखा, अंक ज्योतिष, नक्षत्र ज्योतिष के अलावा एक और विज्ञान प्राचीन काल से मानव जीवन में महत्वपूर्ण प्रभाव रखता है। ये विज्ञान रत्न विज्ञान है और इसी विज्ञान और इससे जुड़ी ज्योतिष पर खास बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं राजस्थान रत्न ज्वेलर्स के संस्थापक जौहरी राधेश्याम स्वर्णकार। आइए स्वागत करते हैं राधेश्याम स्वर्णकार जी का। राधेश्याम जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है प्राइम टीवी के खास कार्यक्रम में। राधेश्याम जी, सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को अपने बारे में बता दें।
जी। आ, हम लोग बेसिकली जौहरी हैं और दर पीढ़ियों से हमारे यहाँ जवाहरात का काम होता आया है।
जी।
जौहरी राधेश्याम करेल हमारा नाम है और इलाहाबाद में करीब सत्तर साल से हमारा ऑफिस बना हुआ है राजस्थान रत्न ज्वेलर्स के नाम से। और इसके अलावा भी चूँकि हम लोग वरिष्ठ समाज सेवी हैं और बहुत से समाज के दायित्व हमको मिले हुए हैं और स्वर्णकार समाज का स्वर्णकार विचार मंच हमारी एक संस्था है ऑल ओवर इंडिया में, उसके हम उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष हैं विगत आठ साल से।
जी। जी।
और इसके अलावा भी बहुत से जीवन में इतनी उम्र हुई है तो बहुत सी चीज़ें हमारे साथ जुड़ी हुई है, जैसे कि संगीत के विषय में है।
जी।
संगीत में भी हमें बड़ा शौक रहा है, करीब डेढ़ सौ भजन हमने बनाए हैं, साठ भजन हमारी रिकॉर्डिंग शूटिंग भी हो चुकी है और होती रहती है, एक दो फिल्म में भी चले गए हैं।
जी।
रही बात रत्नों के विषय में, तो चूँकि हम लोगों का दर पीढ़ियों से ही व्यापार चला आ रहा है और रत्नों का हमारे जीवन में बहुत बड़ा प्रभाव है।
जी।
ग्रहों के साथ साथ जब से नक्षत्र और ग्रह बने हैं तब से ही रत्न बने हैं और सिर्फ हमारे लिए बने हैं।
जी।
ईश्वर की कितनी बड़ी कृपा है कि चौरासी लाख योनियों में सर्वश्रेष्ठ मनुष्य जीवन है और जाने अनजाने जो हमारे कर्म होते हैं उसके मुताबिक जो हमसे गलतियां होती है उसका भोग इसी शरीर को ही भोगना पड़ता है।
जी। जी।
लिहाजा इसके लिए भी ईश्वर ने कई एक बचाव के लिए हमारे सामने ये सब चीजें दी है। और ग्रहों के विषय में जैसे जैसे ग्रह हैं वैसे वैसे उसके रत्न बनाए हैं।
जी।
जब से सृष्टि बनी है, नक्षत्र बने हैं, ग्रह बने हैं, तब से ही नक्षत्रों के साथ साथ रत्न भी बने हैं और सिर्फ चौरासी लाख योनियों में हमारे ही लिए बने हैं।
जी। जी। राधेश्याम जी, तमाम तरह के ज्योतिष चलन में है, पर रत्न विज्ञान का प्रभाव बहुत पुराने समय से देखा जा रहा है, क्या कारण है?
ठीक है जी। इसका कारण यही है कि ये ये नेचर है, स्वाभाविक बात है कि जब से संसार बना है तब से रत्न बने और हमारे लिए बने।
जी।
फर्क इतना ही है कि हमें इसके विषय में जानकारी नहीं है, क्योंकि ये बहुत डीप सब्जेक्ट है और हमने इसी पे रिसर्च किया है।
हम्म।
हम एक पुस्तक लिख रहे हैं पैंतालीस साल से, हम अकॉर्डिंग टू द प्रोफेशनली नहीं है, सिर्फ ये जानने के लिए कि what is the fact of planetary science, ये विज्ञान क्या है। हमारे ऋषि महात्माओं ने लाखों वर्ष पहले इन सब चीज पर बड़ा वैज्ञानिक तौर पर रिसर्च किया।
जी।
आपको ध्यान होगा, आज तो साइंटिफिक युग है, हम लोग दुनिया भर की बातें बता देते हैं। उस वक्त कौन सी साइंस थी कि वो ये बता देते थे कि इतने टाइम पे ग्रह होगा, इतने इतने टाइम पे आपका ग्रहण होगा, ये ऐसा होगा, नक्षत्रों का योग ऐसा होगा, ये सारी बातें, पृथ्वी इतनी दूर है, चंद्रमा इतनी दूर है, सूर्य इतनी दूर है, ये देखिए कितनी बड़ी विज्ञान उस वक्त के रूप में था।
जी।
इसलिए रत्न का जो प्रभाव है ये बिल्कुल हमारे साथ हंड्रेड परसेंट है। और आपको हम इसका थोड़ा संक्षिप्त में बता दें कि चौरासी उपरत्न हैं और नौ महारत्न कहलाते हैं और असंख्य ग्रह है, लेकिन नौ ऐसे ग्रह है जिसका प्रभाव हमारे डायरेक्ट शरीर से अटैच्ड है।
जी। जी। हम्म। जी।
हमारा शरीर जो बनता है इन्हीं नौ ग्रहों के ही प्रभाव से बनता है। जैसे बृहस्पति की रेस से हमारा मस्तिष्क बनना, नितंब भाग और हृदय हमारे शुक्र की रेस से, ब्लड की रचना मंगल की रेस से, राहु के प्रभाव से पेट का, शनि के प्रभाव से टांगों का, इस तरीके से हमारे पूरे शरीर की रचना है।
जी।
तो ये मानिए कि जैसा जो प्रभाव हमारे बॉडी पे पड़ता है उसके मुताबिक हमारे शरीर की रचना होती है। इसलिए एक माँ की कोख से जितनी संतान होती है वो भिन्न भिन्न होती है। जैसे अपन एक फोटो खींचे दोबारा खींचे।
तो रत्न का किस तरह से प्रभाव पड़ता है हमारे शरीर में?
इसका प्रभाव दो तरीके का है। एक प्रभाव होता है प्रत्यक्ष ढंग का, एक अप्रत्यक्ष।
जी।
हम जानते नहीं है, इसलिए हम कौन सा कर्म कब करना चाहिए और हम कर बैठते हैं, इसलिए उसका दुष्प्रभाव हमारे पे पड़ता है और हम उसको झेलते हैं।
जी।
हम आपको एक वैज्ञानिक तौर पे बता दें, जैसे सूर्य, सूर्य की रेज हमारे शरीर का टच की हमें आपको तुरंत एहसास कराती है।
जी।
वैसे ही चंद्रमा, आप फुल मून को देखिए, आपके हृदय में जो शीतलता आएगी तुरंत आपको एहसास कराएगी, आपको अच्छा लगेगा। वैसे ही सारे प्लानिट की रेजेज हमारे बॉडी से अटैच्ड है और हर पल हर क्षण अटैच रहती है। फर्क इतना ही कि जो रेज हमें मिलती है वो कम बेसी होती है, उसी के मुताबिक हमारे शरीर में क्रियाएं प्रतिक्रियाएं होती है और हम बीमार पड़ जाते हैं या हमारे बॉडी का विकास नहीं हो पाता है या हमारे दिमाग का विकास नहीं होता।
जी।
जैसे मान लीजिए सूर्य बहुत प्रबल है तो आपको ख्याति मिलनी है, प्रॉस्पेरिटी मिलनी है, गुडविल मिलनी है, ये चीजें क्या है, ब्रेन कैपेसिटी बढ़ा देता है। इसी तरीके से मंगल रेज है, उसकी रेज यदि आपको पूर्ण मिलती है तो आप स्वस्थ हैं, आपके शरीर में ब्लड की रचना परफेक्ट मिलेगी। इसी तरीके से सारे प्लानिट की आपके शरीर पे हर क्षण प्रभावित करती है। ये साइंटिफिक है, क्योंकि अब जानते नहीं, आजकल के युग में इसको बहुत सरल लोगों ने एक धंधा बना लिया कि एक दस रुपए की पोथी दबाई और ज्योतिष आचार्य बन गए।
जी। जी।
But it is not easy, ये बहुत कठिन सब्जेक्ट है। आपको जान के हर्ष होगा कि हम 45 साल से पुस्तक लिख रहे हैं, मगर उसमें वही लिख रहे हैं जो हजारों आदमियों के हाथों को देखने के बाद समझ में आती है।
जी।
हमने हस्तरेखा विशेष, विशेष तौर पे हस्तरेखा पे ही हमने रिसर्च किया और अभी तक एक लाख से ऊपर आदमियों के हाथ देख चुके। कोई प्रोफेशनली एंगल नहीं है, सिर्फ ये जानने के लिए सच्चाई क्या है, क्योंकि रत्नों का व्यापार हमारा खानदानी है।
जी।
हम लोग रत्न बेचते आ रहे हैं, खानदानी पीढ़ियों से चला आ रहा है। हम लोग जानते हैं कि कैसा रत्न शरीर पे किस तरीके का प्रभाव करेगा।
जी।
जैसे सूर्य है, उसके लिए रूबी पहनना है, शुक्र के लिए हीरा है, शनि के लिए नीलम है, राहु के लिए गोमेद है, मंगल के लिए मूंगा है, चंद्रमा के लिए मोती है, है ना, बुध के लिए पन्ना है। मगर ये बताना तो बहुत सरल है, लेकिन जब हस्तरेखा देखने के बाद ये देखा जाता है कि उस प्लैनेट्स की स्थिति क्या है, उसके मुताबिक ही उसको रत्न धारण किया जाता है।
जी।
और सब बता देंगे कि इस व्यक्ति का बुध वीक है, लेकिन कैसा पन्ना पहनो, उनको दस लोगों को पन्ना पहनना है, लेकिन सबको अलग अलग तरीके से पहना जाता है। जैसे अपन एक डॉक्टर के पास जाते हैं, दवा देते हैं, वो बुखार नापता है, एक को इतने पोटेंशियल मात्रा में देता है, कितने पोटेंशियल देता है, इतने पोटेंशियल देता है। वैसे जस्ट लाइक सेम स्थिति हमारे रत्नों की हमारे शरीर पे उसके इफ़ेक्ट होती है।
जी।
अब वही रेज की बात, तो जो रेजेज आती है ये हमारे शरीर में जो प्रवेश करती है, उसमें ये जो दस फिंगर है हाथ की, अंगुलियाँ और अंगूठा, इसके माध्यम से हम हर चीज को छूते ही एहसास करते हैं, ठंडा गर्म।
जी।
तो ये जो रेजेज की नसें हैं, इसी नसों के माध्यम से जब हम रत्न पहनते हैं तो वो रेजेज के माध्यम से उसकी रेज को वो रत्न कैप्चर करता है और वो हमारे बॉडी में ऑब्जर्व करती है और धीरे धीरे वो जर्म साइंटिफिकली राइज होते हैं और हम ठीक होने लगते हैं।
जी।
ये बिल्कुल साइंटिफिक सिस्टम है।
जी। राधेश्याम जी, रत्नों का नकारात्मक और सकारात्मक दोनों प्रभाव होता है, इसके प्रभाव की समीक्षा कैसे करते हैं?
बशर्ते ये बिल्कुल इसका कारण यह होता है कि आपने यदि डायग्नोसिस सही नहीं की है, मान लीजिए आपका बुध वीक है और आपको किसी ने बता दिया शुक्र वीक है, तो आप शुक्र का इलाज करेंगे तो उस उस हालात में आपका शुक्र हाई है और आपने पहन लिया हीरा, तो वो और आपको फ्लक्चुएट करेगा।
जी। जी। जी।
आप समझ रहे हैं ना बात को?
जी।
तो जैसे ही अन्य रत्नों का, इसलिए इसमें डायग्नोसिस करना बहुत कंपलसरी है। ये जानकारी यदि पूर्णतया नहीं है तो वो रत्न भी परफेक्ट आपको काम नहीं करेगा। आप कितना ही बढ़िया रत्न ले लो, आपका कोई मतलब नहीं है।
जी।
या कितनी बढ़िया आपने डायग्नोसिस कर ली और रत्न सही नहीं लिया तो भी बेकार है।
जी।
इसलिए ये हमेशा समझदार और जानकार व्यक्ति से पहले राय लें, तब रत्न धारण करें, तो 90 परसेंट उसका सकारात्मक ही रिजल्ट मिलेगा, कोई उसमें नकारात्मक का शब्द है ही नहीं।
जी। जी।
और आज इस बदलते युग में प्रोफेशनली एंगल से लोग, पहले तो लोग श्रद्धापूर्वक रत्नों का, रत्न क्या है, ये एक देव रत्न है, गॉड गिफ्ट है, ईश्वर ने हमारे लिए बनाए हैं।
जी।
अब दुनिया इतनी आर्टिफिशियलिटी वाली हो गई है कि लोग डुप्लीकेसी में उतर आए और वो डुप्लीकेसी ज्यादा निकल आई, क्योंकि पैसा कमाने के लालच में लोग ये सब कर्म करते हैं।
जी।
उसका परिणाम ये होता है कि उसके शरीर पे उसका असर नहीं होता। तो जो विश्वास और श्रद्धा है नकारात्मक और सकारात्मक की बात है, वो कोसों दूर हो जाती है।
जी। जी।
इसलिए ऑलवेज परफेक्शन जो है वो मस्ट है। सही डॉक्टर हो और सही मेडिसिन, मतलब सही जानकार हो और सही रत्न हो, तो फिर इसमें कोई किंतु नहीं है कि इफेक्ट नहीं हो, फायदा नहीं, क्योंकि it is gift of God, ईश्वर की गॉड है और ईश्वर ने ही हमें दिया है, तो क्यों नहीं हम इफेक्ट करें।
जी। जी। जी।
हमारा तो ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मानना है कि मैंने अपने जीवन में लाखों लोगों को पर रिसर्च किया और जिसको जो रत्न दिए, मैं समझता हूं नाइन्टी परसेंट, दस परसेंट तो मैं नहीं कह सकता, नाइन्टी परसेंट वो व्यक्ति हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड रहा।
जी।
और ये बिल्कुल सही है।
जी।
समझ रही ना आप बात को?
जी। राधेश्याम जी, नकली और असली दोनों रत्न आते हैं, तो नकली और असली रत्न में पहचान कैसे की जाए?
हाँ, देखिए, नकली और असली रत्न तो जौहरी पहचानता है।
जी।
अब हम लोग रात दिन यही काम करते हैं, हमारे हाथ में आप रखेंगे हम तुरंत बता देंगे ये नकली है असली है, क्योंकि ये बहुत डिफिकल्ट सब्जेक्ट है।
जी।
हम लोग पूरा जीवन इसी में लगा देते हैं, हमारे बाप दादों ने यही सीखा, यही हमको सिखाया।
जी।
और आज के युग में नाइन्टी परसेंट जो बनाए जाते हैं रत्न वो सिंथेटिक होते हैं और वो इफेक्टिव नहीं हो सकते, क्योंकि उसमें वो ग्रेविटी पावर नहीं होगा, वो रेजेज नहीं होगी, वो ओरिजिनलिटी नहीं होगी, तो वो प्लानिटरी जो आ, हमको रेज मिलती है उसको वो कैप्चर नहीं कर पाएगी, तो हमको फायदा नहीं करेगी, है ना।
हम्म। जी। जी।
तो ये बहुत बड़ा एक इसमें फंडा है और बहुत गहराई से जिस व्यक्ति की अच्छी जानकारी हो उसी से परचेज करिए और उसी को ही दिखाइए, तो ही उसका सही रिजल्ट आपको मिलेगा।
जी। जी। राधेश्याम जी, आप रत्नों की गहन जानकारी रखते हैं, आपके मुताबिक रत्नों की भूमिका कितनी महत्वपूर्ण है?
ठीक है, हंड्रेड परसेंट है, बशर्ते इतना ही है, बस मैंने कहा ना कि इसकी जानकारी सही होनी चाहिए।
जी।
अब मान आपकी एक फोटो फिगर आई है, अब आपका मान लीजिए हम कहते हैं कि शुक्र उच्च का है, ठीक है, आप मन की राजा हैं, सबकी सुनती हैं, अपने मन की करती हैं, ओपन हार्टेड है, स्पष्ट वक्ता है और खाने पीने की शौकीन और अच्छे वस्त्रों की शौकीन। अब इसमें शुक्र उच्च का होने के नाते आपको हीरा जो है आपका फेवरेट स्टोन हो गया, ठीक है।
जी।
लेकिन इसके साथ दूसरा प्लानेट कोई यदि वीक है, जैसे मान लीजिए बृहस्पति, अब बृहस्पति के लिए यदि पुखराज पहनना है, आपकी एज 26 साल से ऊपर है मान लीजिए, और आपकी शादी नहीं हुई है, तो उस स्थिति में यदि आपको पुखराज पहनना है तो कैसा पहनना है, किस टाइप का पहनना, ये आप पर्टिकुलर जब तक सही व्यक्ति से जानकारी नहीं लेंगे उसका इफेक्ट आपको नहीं मिलेगा।
जी। जी।
तो जस्ट लाइक सेम कोई भी रत्न लीजिए उसका परफेक्शन होना जरूरी, ठीक है ना।
जी। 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 राधेश्याम जी, रत्न खरीदते समय किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए?
रत्न खरीदते समय सबसे पहली बात होती है कि आप किस जौहरी से रत्न लेना। देखिए, जौहरी और ज्वेलर में फ़र्क होता है। जौहरी रत्नों का जौहरी होता है डॉक्टर और ज्वेलर सोना चांदी बेचने वाला होता है। हर कोई ज्वेलरी शॉप आदमी के दिमाग रहता है, फलाने ज्वेलर क्या चलो रत्न खरीद लाएँ, लेकिन ऐसा नहीं पाया जाता क्योंकि वो सोना चांदी बेचते हैं, रत्नों का इतना परफेक्ट नॉलेज उन्हें नहीं होता।
जी। जी।
और आज बदलते युग में इतने साइंटिफिक और नकली स्टोन आ गए हैं, वो खुद भी नहीं जान पाते कि क्या रियल है क्या अनरियल है।
जी।
उनकी एक थीम है कि कस्टमर आया है नीलम लेने, तो उनको नीलम बेचना है और अपना नफा 10-5% लेकर के दे देना।
जी। जी।
But what is the fact of stone he doesn't know, वो जानता नहीं। तो इन परिस्थितियों में जब भी लीजिए, ज्वेलर से नहीं, एक जानकार जौहरी हो उससे आप रत्न लीजिए और सही रत्न लीजिए।
जी।
वो बोलेंगे, गारंटेड बोलेंगे, जो बोलेंगे लिखित में देंगे, जो बोलेंगे सही देंगे।
जी।
और हम लोगों में एक कहावत है कि जौहरी वो जिसके जबान में जौहर हो, यानी हमने आपको बोला कि ये पन्ना है और ये जाम्बिया माइंस का है, तो it must be Zambia mine और पन्ना, ये होना चाहिए।
जी। जी।
क्वालिटी वेज यदि वो सही नहीं है तो कोई मतलब ही नहीं।
जी।
इसलिए ये जानकारी तभी आपको मिलेगी जब आप सही जानकार व्यक्ति के पास परचेज करने के लिए जाएँगे, ठीक है ना।
जी। जी। राधेश्याम जी, ऑनलाइन टेलीशॉप के माध्यम से रत्न बेचे जा रहे हैं, इसकी गुणवत्ता और प्रभाव के बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, टेली लाइन के जो गुणवत्ता के प्रभाव है उसमें 90% सेमी प्रेशियस स्टोन ज्यादा बिकते हैं।
जी।
क्वालिटी, ऊँची क्वालिटी के अच्छे रत्न नहीं बेचते वो लोग। कारण क्या है, अच्छे रत्न बड़े महँगे होते हैं और अच्छे रत्न महँगे होने के कारण वो क्वालिटी और वो ग्रेविटी उन रत्नों में नहीं मिल पाती है जो मिलनी चाहिए।
जी। जी।
वो अपना अपना व्यापार है, उन्होंने अपना अपनी दुकान लगा रखी है, चला रहे हैं, है ना। ये बात
जी। Prime TV के माध्यम से रत्न और ज्योतिष को लेकर क्या संदेश देना चाहेंगे?
हम यही संदेश देना चाहेंगे कि ज्योतिष और रत्न एक सिक्के के दो पहलू है।
जी।
एक बहुत बड़ी बात है कि जैसे आदमी बीमार पड़ता है या परेशान होता है तो वो दया, दुआ, दया तीन चीज ढूंढता है। दया मीन्स कि जानकारी लेता है किसी, भाई मुझे क्या तकलीफ है। दया मीन्स किसी जानकार व्यक्ति के पास जाके राय लेके उसका इस्तेमाल करता है। और दवा मीन्स शॉर्ट में रत्न खरीदता है। तो ये चीजें, तीनों चीजें जब एक साथ सम्मिलित होकर के उस आदमी के पास पहुँचती है तो उस व्यक्ति को 100% उसका बेनिफिट मिलता है। तो मेरा सबसे यही कहना है कि सही जानकारी लें और सही रत्न परचेज करें, और सही रत्न उसी से मिलेगा जो ज्वेलर नहीं जौहरी होगा, या ज्वेलर भी होगा तो वो जानकार हो, वो बता सके और जो कह सके कि ये चीज है तो वो होनी चाहिए, तब तो उसका इफेक्ट मिलेगा आपको।
जी।
नहीं तो क्या है, आज इस, इस साइंटिफिक युग में जो रत्न के विषय में लोगों के अंदर धारणा और विश्वास है वो और टूटता जाएगा और कम हो जाएगा और लोग उसका बेनिफिट नहीं मिल पाएंगे।
जी। जी।
इसलिए मेरी सबसे ये निवेदन है, आम जनता से निवेदन है कि रत्न गॉड गिफ्ट है, इसको बहुत सोच समझ करके और सही जानकारी लेने के बाद आप परचेज करिए और श्रद्धापूर्वक खरीदिए। और ये मानिए कि रत्न कोई पहनावे की चीज नहीं है, रत्न एक देवता का दिया हुआ गिफ्ट है, देव स्वरूप है, इसलिए इसको देवता की तरह श्रद्धापूर्वक धारण करिए, हंड्रेड परसेंट आपको फायदा करे।
जी, धन्यवाद राधेश्याम जी तमाम जानकारियों के लिए।
ओके।
तो ये थे जौहरी राधेश्याम जी, जिन्होंने रत्न और ज्योतिष से जुड़ी तमाम जानकारियां दी। आगे आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए देखते रहिए Prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।